नमस्कार साथियों, मैं संदीप नोखवाल HBN 24 news में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कल राजस्थान के चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन हरियाणा के अंदर अभी लोकसभा की नौ सीटों पर Congress कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं कर पाई है। ऐसे बीच गुटबाजी बढ़ रही है, सभी नेता आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं। इसी बीच आपको बताऊंगा कि आखिर ये लड़ाई झगड़ा क्यों हो रहा है। काफ़ी लोग कह रहे हैं क्या पूर्व मुख्यमंत्री Bhupinder Singh Hooda बीजेपी के एजेंट बन गए हैं जो किसी को चुनाव लड़ने नहीं दे रहे मैदान के अंदर, किसी भी कैंडिडेट को या और नेताओं के चलने नहीं दे रहे। आखिर हुड्डा के पास काफ़ी विधायक बल है, कदावर नेता है, काफ़ी लंबे टाइम से Congress पार्टी में है, तो चलने भी Bhupinder Singh Hooda की चाहिए। लेकिन जिस प्रकार से वो टिकट मांग रहे हैं उस प्रकार से देखा जा सकता है कि पूर्व मुख्यमंत्री Bhupinder Singh Hooda अपना रास्ता साफ कर रहे हैं कि विधानसभा चुनाव में उनके सीएम पद की दावेदारी पर कोई ऑब्जेक्शन ना लगे। वो चाहते हैं कि कुमारी सैलजा भी चुनाव लड़ें, किरण चौधरी भी चुनाव लड़ें, और सुरजेवाला तो आपको पता है Congress के कोऑर्डिनेटर है, तो वो तो सीएम बन ही नहीं सकते हैं, उनके पास Congress के और भी बड़े पद है। तो ऐसे में Bhupinder Singh Hooda, किरण चौधरी और कुमारी सैलजा को लोकसभा के टिकट दिलाकर एक तरह से विधानसभा में रास्ता साफ करना चाहते हैं ताकि वो चुनाव लड़ सके, क्योंकि छः महीने बाद विधानसभा चुनाव की तैयारियां चालू हो जाएगी। नवंबर में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और अभी तक Congress फाइनल नहीं कर पाई है। और वहीं पर Bhupinder Singh Hooda लोकसभा चुनाव के बहाने अपने कांटे निकालने में लगे हुए हैं। कांटे तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर कुमारी सैलजा और किरण चौधरी को लोकसभा चुनाव लड़वाना, यही साफ साफ अंदेशा अंदेशा लगाया जा सकता है कि Bhupinder Singh Hooda अपना कोई भी जो है उनके सीएम बनने पर विरोध प्रदर्शन कर सके या कोई ऑब्जेक्शन लग सके, नहीं चाहते कि ऐसा हो, क्योंकि दो बार सीएम रह चुके हैं। तो ऐसे में Congress भी सोच रही है कि तीसरी बार किसी नए को सीएम बनाया जाए, तो इसलिए अपने कांटे निकालने में Bhupinder Singh Hooda लगे हुए हैं कि जो भी नेता सीएम बनने के लायक है उनको लोकसभा की टिकट दे दी जाए और वो लोकसभा से चुनाव जीत भी जाए, ना भी जीतते हैं तो भी वो जो है सीएम पद की दावेदारी ना करें। ऐसे में आप देख सकते हैं सोनिया गांधी से मुलाकात, लोकसभा चुनाव लड़ने की संभावना की चर्चा भी हुई थी, लेकिन Bhupinder Singh Hooda ने साफ साफ इनकार कर दिया है। आज ही इनकार किया है उन्होंने और कहा कि मैं कोई भी चुनाव नहीं लड़ूंगा। तो ऐसे में देखा जा सकता है कि उनकी लालसा सीएम बनने की है। और वहीं पर 2019 का चुनाव भी Bhupinder Singh Hooda हार चुके हैं और ऐसे में देख सकते हैं Congress पार्टी लगातार हरियाणा के अंदर कमज़ोर हुई है। अगर आंकड़ा देखा जाए तो 2014 में जिस प्रकार से हार का सामना करना पड़ा और 2019 में तो Congress कोई भी सीट नहीं बचा पाई, और ऐसे में Congress घबरा रही है कि 2024 के अंदर शायद ये हाल ना हो, इसलिए Congress जो है टिकटों का बंटवारा हाईकमान करना चाहता है कि किसी नेता की ना चले, लेकिन Bhupinder Singh Hooda अपनी मनमानी से बाज नहीं आ रहे। इसके बारे में आपका क्या कहना है, आप कमेंट करें। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, जुड़े रहिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा। जय हिंद साथियों।